तो बच्चों जो क्वेश्चन है ना उसको पहले जान लो, जो क्वेश्चन है वो है क्या। देखो इसमें जो क्वेश्चन है, इसमें एक ब्लॉक है, ऐसे सस्पेंडेड है पुली के, ए, मान लो इस पुली का नाम है P1, इस पुली का नाम है P2, इस पुली का नाम है P3, ठीक है। तो देखो ये जो ब्लॉक है इसमें सस्पेंडेड है P1 के साथ, तो ये जो सस्पेंडेड है ऐसे सस्पेंडेड है P2 और लास्ट में कनेक्टेड है दो मासेस, एक मास है M1 और दूसरा मास है कितना M2। तो हमें जो सॉल्व करना है कि भाई देखो ये M और 2m का बीच में, ये जो M है और 2m है, इन दोनों का बीच में फ्रिक्शन कोएफिशिएंट कितना होगा कि दोनों मास ना रेस्ट पे रहेगा। ये पूरा सिस्टम कैसे रहेगा, रेस्ट पे रहेगा, ठीक है। देखो in the arrangement shown in the figure there are there is a frictional force between the block of mass m and 2m। इसका मतलब m और 2m के बीच में एक फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट हो रहा है, ठीक है। Block mass 2m is kept on a smooth horizontal table. ये जो ब्लॉक 2m है स्मूथ, स्मूथ हॉरिजॉन्टल टेबल पे है। The mass of suspended block is m, ठीक है। और ए जो मास है ए m है, सी के साथ सस्पेंडेड है। If the block A is stationary with the block mass 2m, ये जो ए, ये जो मास है ना, ये जो ए वाला ब्लॉक है, ए वाला ब्लॉक, ये जो ए वाला ब्लॉक है बी के साथ स्टेशनरी में है, then the minimum value of coefficient of friction between m and 2m। हमें सॉल्व करना है कि m and 2m के बीच में जो फ्रिक्शन कोएफिशिएंट है वो कितना है, हमें वही सॉल्व करना है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। देखो पहले तो सोच लो ये पूरा सिस्टम जो है ना इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। अगर ये पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है तो देखो इस डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है, ये जो पूरा का पूरा सिस्टम है, ये पूरा का पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम है, तो इस डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है टेंशन फोर्स, और डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है एमजी फोर्स, ठीक है। तो देखो अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है टेंशन फोर्स, और डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है टेंशन फोर्स। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, हमें लिखना पड़ेगा कि भाई टी, इसमें क्या लिखेंगे, T minus M G equals to net force कितना है, जीरो। इसका मतलब आपको टी का वैल्यू मिल गया, कितना है वो है एम जी। तो अगर इसमें टेंशन टी लग रहा है, अगर इसमें टेंशन टी लग रहा है तो इस साइड में भी एक टेंशन टी लगेगा, समझ में आया, इस साइड में भी तो एक टेंशन टी लगेगा, ओके। अच्छा देखो टेंशन कैसे लगेगा, ऐसे टेंशन लगेगा, इसमें भी एक टेंशन लगेगा टी, इसमें भी एक टेंशन लगेगा टी, ठीक है, ऐसे आपको टेंशन लगेगा, समझ में आया। अच्छा नहीं ऐसा नहीं, तो देखो ऐसे आपको टेंशन लगेगा, ठीक है। तो हमें जो सॉल्व करना है, हमें जो सॉल्व करना है ये जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, ये कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होगा। तो देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, पहले तो हमें पता चल गया कि ये जो 2m block है इसके ऊपर जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो कितना है, वो है टी है। अच्छा, तो अगर T amount of force act हो रहा है तो पूरा सिस्टम का एक्सेलरेशन क्या होगा? अगर पूरा सिस्टम, अगर हम मान लेते हैं कि अगर ये चलता, ठीक है, क्योंकि हमें सॉल्व करना है कि मिनिमम कोएफिशिएंट कितना होगा कि ये रेस्ट पे रहेगा, ए ब्लॉक कैसे रहेगा, ए ब्लॉक जो है ना वो रेस्ट पे रहेगा, ठीक है, ओके। तो हमें सॉल्व करना है कि जो मिनिमम कोएफिशिएंट है, मिनिमम कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना होगा, ठीक है, ओके। तो अगर मिनिमम कोएफिशिएंट के हम बात करते हैं, अगर हम मिनिमम कोएफिशिएंट के बात करते हैं, ठीक है, तो देखो कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो देखो इस डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है टेंशन फोर्स, इस डायरेक्शन में जो फोर्स एक्ट हो रहा है वो है टेंशन फोर्स, ठीक है। तो हमें पता है कि भाई फोर्स जो होता है ना, फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, अगर हम लिखते हैं कि भाई फोर्स इक्वल्स टू फोर्स कितना है टेंशन फोर्स, तो फोर्स इक्वल्स टू हम क्या लिखेंगे, मास इंटू एक्सेलरेशन। देखो इस टोटल मास कितना है, टोटल मास है टू एम है, प्लस कितना है एम है, उसके साथ हमें क्या लिखना पड़ेगा एक्सेलरेशन, सही। और इसका मतलब आपको मिल गया जो ए, ए का वैल्यू आपको मिल गया, वो ए का वैल्यू कितना मिला आपको, ए का वैल्यू मिला टी बाई थ्री एम। और हमें पता है कि भाई ये तो टी का वैल्यू कितना है, टी का वैल्यू तो एम जी है, तो हम लिखेंगे कि एम जी बाई कितना लिखेंगे हम थ्री एम। इसका मतलब आपको जो वैल्यू मिला, ए का वैल्यू मिला वो कितना है जी बाई थ्री, ठीक है, क्लियर। अच्छा अभी क्या होगा, देखो अगर ए बॉडी इस पॉइंट पे, अगर M, M mass two M mass पर रेस्ट पे रहना चाहेगी, अगर जो एम वाला मास है ना एक टू एम मास के ऊपर, ठीक है, रेस्ट पे रहना चाहेगी, तो कितना फोर्स रिक्वायर्ड होगा। तो what is the required force, जो हम लिखेंगे रिक्वायर्ड फोर्स कितना होगा, रिक्वायर्ड फोर्स इस पे, इसके ऊपर इसको रेस्ट पे रहने के लिए, देखो इस, इसके ऊपर इसको तो रेस्ट पे रहना है, तो रेस्ट पे रहने के लिए एक तो फोर्स चाहिए, वो फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा, फ्रिक्शन प्रोवाइड करेगा। कैसे, देख लो आप, मैं आपको बोलता हूं, देखो कैसे फ्रिक्शन वो फोर्स प्रोवाइड करेगा कि देखो ये जो टू एम है ना, तो टू एम है, टू एम जो है इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, और इसके ऊपर ये जो टू एम है इसके ऊपर फ्रिक्शनल फोर्स कौन सा डायरेक्शन में एक्ट होगा, क्योंकि इसमें तो एम है, तो फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में एक्ट होगा टू एम के ऊपर।
समझ में आया? तो 2m को लगेगा कि भाई m जो है ना, m जो है वो पीछे की तरफ़ जा रहा है। कौन सा तरफ़, कौन से डायरेक्शन में जा रहा है? पीछे की तरफ़ जा रहा है। तो m अगर पीछे की तरफ़ जा रहा है तो m के सामने की तरफ़ कौन सा फोर्स एक्ट होगा? फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट होगा। कौन सा फोर्स एक्ट होगा? फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट होगा। समझ में आया? देखो आपको पता है, देखो अब सोचो ना, जस्ट थिंक अबाउट दिस। जो 2m है, जो 2m है वो कौन सा डायरेक्शन में जा रहा है? इस डायरेक्शन में जा रहा है। जो 2m है ना वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। जब इस डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसके ऊपर तो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। देखो फ्रिक्शन फोर्स क्यों लगेगा? क्योंकि 2m के ऊपर कौन है? जो ए वाला ब्लॉक है, ए, ए ब्लॉक है, उस, उसके लिए, ठीक है। दोनों का सरफेस का बीच में तो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, और जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा कौन सा डायरेक्शन में वो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा? इस डायरेक्शन में फ्रिक्शन फोर्स लगेगा। तो देखो 2m को जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा वो इस डायरेक्शन में लगेगा, और जो m को जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, देखो 2m को, 2m जब सोच, 2m को क्या, क्या लगेगा? 2m सोचेगा कि भाई देखो हम तो इस डायरेक्शन में जा रहे हैं और जो m है इसका रिलेटिव मोशन कौन, कौन सा डायरेक्शन में होगा? इस डायरेक्शन में होगा। समझ में आया? 2m तो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, तो 2m को लगेगा जो m का रिलेटिव मोशन कौन सा डायरेक्शन में होगा? इस डायरेक्शन में होगा। अगर रिलेटिव मोशन इस डायरेक्शन में हो रहा है तो m का फ्रिक्शनल फोर्स कौन सा डायरेक्शन में लगेगा? इस डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है। तो यही फ्रिक्शनल फोर्स हमें चाहिए, यही फ्रिक्शनल फोर्स हमें चाहिए। क्यों चाहिए? M को 2m के साथ मूव करवाने के लिए, ठीक है, ओके। तो, तो पहले तो हमें पता चलना चाहिए कि भाई रिक्वायर्ड फोर्स कितना होगा। यही तो रिक्वायर्ड फोर्स होगा। वो रिक्वायर्ड फोर्स कितना होगा? तो रिक्वायर्ड फोर्स हमें पता है कि भाई फोर्स इक्वल्स टू होता है, क्या होता है बच्चों? फोर्स इक्वल्स टू होता है कितना? मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास इसमें क्या है? मास तो m है, और एक्सेलरेशन क्या है? क्योंकि इसको हमें मूव करवाना है ना इसके साथ, तो एक्सेलरेशन क्या है इसमें? देखो एक्सेलरेशन है हमारा जी बाई थ्री। समझ में आया? एक्सेलरेशन इसमें क्या है? जी बाई थ्री। अच्छा, ए हुआ फोर्स। अच्छा देखो हमारा, और देखो जो अभी देखो ये तो आपको पता चल गया। अच्छा अभी देखो इन दोनों का बीच में जो लिमिटिंग फ्रिक्शन होगा, वो लिमिटिंग फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होगा? हमें पता है कि लिमिटिंग फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होता है, म्यू एम जी होता है, ठीक है। एम और टू एम, एम, एम लेना पड़ेगा क्योंकि पिछले भी हमने, पिछले भी क्लास में हमें बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व किया इसके रिगार्डिंग, तो हमें पता है कि भाई इसके ए वाला ब्लॉक के ऊपर नॉर्मल फोर्स एक्ट होगा ऊपर की तरफ, तो म्यू एम जी होगा। और हमारा कंडीशन है अगर ये दोनों एक साथ मूव करते हैं तो कंडीशन क्या है, जो लिमिटिंग फ्रिक्शन का वैल्यू है, लिमिटिंग फ्रिक्शन का वैल्यू एक ग्रेटर होना चाहिए जो रिक्वायर्ड फ्रिक्शन है, जो रिक्वायर्ड फ्रिक्शन है, जो रिक्वायर्ड फोर्स है, उससे ज्यादा लिमिटिंग फ्रिक्शन का वैल्यू अगर ज्यादा होता है, जो रिक्वायर्ड फोर्स है, रिक्वायर्ड फोर्स से ज्यादा अगर लिमिटिंग फोर्स होता है, फ्रिक्शनल फोर्स होता है, तभी तो एक साथ मूव करेगा। अरे भाई आपको टेन, टेन न्यूटन फोर्स चाहिए, सपोज एम वाला जो बॉडी है इसको मूव करवाने के लिए सपोज मान लो आपको टेन न्यूटन फोर्स चाहिए, लेकिन आपको मिल रहा है नौ न्यूटन, नाइन न्यूटन फोर्स मिल रहा है, क्या मूव करेगा? नहीं करेगा। तो अगर जो फोर्स आपको चाहिए उससे ज्यादा फोर्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं तभी तो मूव करेगा ना, तभी तो मूव करेगा, तो तभी मूव करेगा। तो देखो हमें चाहिए कितना, हमें ए वाला फोर्स चाहिए, उससे ज्यादा फोर्स अगर मिल रहा है जो क्या है लिमिटिंग फ्रिक्शन, तभी तो एक साथ मूव करेगा। तो देखो लिमिटिंग फ्रिक्शन का वैल्यू कितना है हमें पता है म्यू एम जी, और रिक्वायर्ड फ्रिक्शन कितना है, रिक्वायर्ड फ्रिक्शन का वैल्यू हमें मिल गया वो कितना है एम इंटू कितना है जी बाई थ्री, ठीक है। इसका मतलब हमें म्यू का वैल्यू मिल गया, वो कितना है, म्यू का वैल्यू मिल गया greater equals to one by three. तो म्यू का मिनिमम वैल्यू कितना, म्यू का वैल्यू वन बाई थ्री से ज्यादा भी होता है तब भी चलेगा, लेकिन मिनिमम कितना होना चाहिए वन बाई थ्री। ओके, समझ में आया? ठीक है।